नमस्कार, मैं रिति फौजर, आप देख रहे हैं हमारे साथ the Nagari news. आज हम बात करेंगे अमेरिका विदेश विभाग ने भारत के साथ प्रस्तावित ड्रोन सौदे को लेकर उम्मीद जताई है। उन्होंने उम्मीद जताई है कि सौदे में रणनीतिक Technology सहयोग बढ़ेगा। बता दें कि ड्रोन सौदे की घोषणा पिछले साल प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमेरिका यात्रा के दौरान हो गई थी। इस समझौते के तहत अमेरिका द्वारा तीन अरब डॉलर में भारत के इकतीस प्रीडेटर ड्रोन देना प्रस्तावित है। अमेरिका विदेश विभाग के प्रवक्ता मैथ्यू मिलर ने भारत के साथ रणनीति Technology सहयोग को आगे बढ़ाने के साथ साथ सेनानी क्षेत्र में सहयोग बढ़ाने पर भी समझौते के महत्व पर जोर दिया। मिलर ने कहा कि पिछले सालों में अमेरिका और भारत के बीच रक्षा साझेदारी पर भी काफी वृद्धि हुई है। ड्रोन सौदे पर उन्होंने कहा कि यह एक प्रस्तावित सौदा है जिसकी घोषणा पिछले साल प्रधानमंत्री मोदी की यात्रा के दौरान हो गया था। मैथ्यू मिलर ने कहा था कि हमारा मानना है कि भारत के साथ रणनीतिक Technology सहयोग और क्षेत्र में सेनानी सहयोग को आगे बढ़ाने की महत्वपूर्ण क्षमता प्रदान करेगा। उन्होंने कहा कि अमेरिका हथियारों को ट्रांसफर करने के लिए अमेरिका कांग्रेस एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। उन्होंने कहा कि अपनी औपचारिक और अधिसूचना से पहले नियमित रूप से विदेशी मामलों की समितियों पर कांग्रेस के सदस्यों के साथ बात करते हैं, जिससे उनके मन में कोई सवाल नहीं रहे। बता दें कि प्रस्तावित ड्रोन सौदा अमेरिका और भारत के बीच रक्षा संबंधों को मजबूती देने के लिए काफी अहम है। इससे पहले कहा गया था कि अमेरिका राष्ट्रपति जो बाइडेन प्रशासन ने भारत को इकतीस M Q nine B Predators drone को लेकर अभी तक अमेरिका कांग्रेस और अमेरिका सांसद के दोनों सदन को सूचित नहीं किया है। इस समझौते के तहत अमेरिका द्वारा तीन अरब डॉलर में भारत को इकतीस प्रीडेटर ड्रोन देना प्रस्तावित है। उनकी प्रतिक्रिया तब आई जब उन्होंने उस मीडिया रिपोर्ट्स के बारे में पूछा गया जिसमें कहा गया था कि अमेरिका ने भारत को प्रीडेटर ड्रोन की ब्रीफ अभी तक रोक नहीं लगाई है। उधर भारतीय रक्षा प्रतिष्ठान के सूत्रों ने कहा कि अरबों डॉलर्स के सौदे पर दोनों पक्षों के बीच बात चल रही है, लेकिन उन्होंने इस संबंध में कुछ स्पष्ट नहीं किया और ये भी नहीं बताया कि कब तक इस पर मोहर लगेगी। आज के लिए बस इतना ही। ऐसे न्यूज अपडेट्स के लिए बने रहिए हमारे चैनल the Nagari news के साथ। धन्यवाद।